सॉरी, वीडियो डिस्टर्ब हो गया था बेटा, एक बार फिर से स्टार्ट करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने लिखा है बेटा, equilibrium of charge particle competition exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बोर्ड एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। In equilibrium net electric force on every charge particle is zero. कितने भी चार्ज हैं, इक्विलिब्रियम का मतलब है हर एक चार्ज पार्टिकल के ऊपर नेट फोर्स क्या हो जाए, जीरो हो जाए। The equilibrium of charge particle under the action of Coulombian force alone can never be stable. देखो मैं आपको एक केस करवाता हूं equilibrium of three point charges का। एक चार्ज है Q one, capital Q one, एक चार्ज है कैपिटल क्यू टू, इनके बीच में कहीं पे रखा हुआ है एक charge small Q. Q one और इस स्मॉल क्यू के बीच में डिस्टेंस एक्स है, इस कैपिटल क्यू वन और कैपिटल क्यू टू के बीच में डिस्टेंस आर है। पहला केस देखिए, two charges must be of like nature. आपको बेटा जब क्वेश्चन पूछेगा ना एग्जाम के अंदर में, तो आपको कंडीशन देगा। मैंने पहली कंडीशन लिखी है और मैंने दूसरी कंडीशन लिखी है, इन दो कंडीशन के ऊपर ही आपसे क्वेश्चन पूछेगा। पहली कंडीशन क्या है, two charges must be of like nature. यदि क्यू वन और क्यू टू लाइक नेचर के हैं तो एफ, देखो इस स्मॉल क्यू के ऊपर F on Q, K Q one Q over R X square, इन दोनों के बीच की फोर्स बेटा, और इन दोनों के बीच की फोर्स, इन दोनों के बीच में कैसे निकालेंगे बेटा, पूरी डिस्टेंस है ये आर, एक्स को हटा दोगे तो इधर वाली कितनी बचेगी आर माइनस एक्स, तो के पहला चार्ज दूसरा चार्ज और उनके बीच की डिस्टेंस का स्क्वायर, टोटल फोर्स क्या रहेगी, जीरो रहेगी। दूसरा केस है बेटा, third charge should be of unlike nature, then F on Q one, पहले इन दोनों के बीच की फोर्स निकालेंगे क्योंकि ये चार्ज इसके ऊपर भी फोर्स लगा रहा है और ये चार्ज भी इसके ऊपर फोर्स लगा रहा है, तो हम इसके ऊपर फोर्स निकाल रहे हैं। F on Q one K Q one Q two over R square plus K Q one Q over X square, और टोटल फोर्स क्या रहेगी बेटा, जीरो। और यहाँ से we can easily find X and the value of Q. इन दोनों के ऊपर न्यूमेरिकल आते हैं। आपसे पूछ सकता है कि दो इक्वल चार्ज हैं, सेम नेचर के हैं, उनके बीच में एक चार्ज क्यू रखा गया है, तो क्यू वन से एक्स डिस्टेंस के ऊपर रखा गया है, यदि ये तीनों इक्विलिब्रियम में हैं तो ये एक्स फाइंड करके दिखाइए या उस चार्ज क्यू की वैल्यू आप फाइंड करके दिखाइए। तो ये था बेटा हमारा आज का वीडियो लेक्चर। वर्कशीट आपको पीडीएफ फाइल के द्वारा मिल जाएगी। पीडीएफ फाइल में नोट्स भी मैंने सेंड किए हैं, आप उनको फेयर कॉपी में कंप्लीट करें बेटा, वर्कशीट को कंप्लीट करें। कोई भी प्रॉब्लम होती है आप मुझे मैसेज करके इन्फॉर्म कर सकते हैं, आपकी हर प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।